Hello students, तो लास्ट टाइम हमने देखा था बेटा क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर्स और उसके बाद हमने पढ़ा था condensation and addition polymerization, mechanism of polymerization. Okay, now अब हम पढ़ रहे हैं some important polymer and their uses. ठीक है, देखो जो एडिशन पॉलीमराइजेशन और कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन की जो मैकेनिज्म थी उन सभी का यूजेस यहाँ पे होने वाला है। ठीक है, अब क्वेश्चंस के रिगार्डिंग हमें याद क्या रखना रहता है, याद हमें रखना रहता है उनके मोनोमर्स, है ना, मतलब पर्टिकुलर जो Polymer फॉर्म हो रहा है उस Polymer के मोनोमर यूनिट क्या होती है। ठीक है, सो आइए देखते हैं हम एक एक करके। पहला हम देख रहे हैं रबर्स के, है ना, डिफरेंट टाइप्स ऑफ रबर्स जो प्रेजेंट है उनमें कौन कौन सी मोनोमर यूनिट क्या होती है, प्रेजेंट्स होती है। ठीक, सो पहला हम देख रहे हैं neoprene rubber. Okay, neoprene rubber, इसकी जो मोनोमर यूनिट्स होती है बेटा, मोनोमर यूनिट कौन सी होती है इसकी, क्लोरोप्रीन। ठीक है, फॉर्मूला कौन सा, फॉर्मूला हम वो देख रहे हैं जो पॉलीमराइज होके फॉर्म हुआ है। ठीक है, अब देखो इतना समझ में आता है हमें कि अगर ये मैं बॉन्ड ब्रेक कर दूं, कौन सा बॉन्ड की बात कर रहा हूं बेटा मैं, ये वाले, सो अगर ये पाई बॉन्ड ब्रेक करे तो एक इस कार्बन को कमी और एक इस कार्बन को कमी। ठीक है, ऐसा ही मैंने अगर ये पाई बॉन्ड ब्रेक किया तो एक इस कार्बन को कमी और एक इस कार्बन को कमी। अब ये जो दोनों कार्बन को कमी हुई है ये तो आपस में क्या कर देंगे, डबल बॉन्ड बना लेंगे। ठीक है, तो दिख रहा है हमें नेक्स्ट स्ट्रक्चर, ये सिंगल बॉन्ड हो गया। अब इन दोनों कार्बन के बीच में क्या आ गया है बेटा, यहाँ पर डबल बॉन्ड। ठीक है, अब ऐसी बहुत सारी मोनोमर यूनिट्स का अगर हम यूज कर लें तो हमें क्या मिलेगा, इसका Polymer मिलेगा। ठीक है, तो एडिशन टाइप्स की रिएक्शन सही है ना, इसलिए मैंने अधिकतर सिर्फ मोनोमर यूनिट्स लिए क्योंकि Polymer आप इजीली बना सकते हो अगर आपने एडिशन और कंडेंसेशन पूरी तरह से पढ़ लिया होता। ठीक है, सो नियोप्रीन के लिए ये क्या हो जाएगा फॉर्मूला आपका किसका, जब ये नियोप्रीन पॉलीमराइजेशन करके किसका फॉर्मेशन कर दिया इनने, नियोप्रीन रबर्स का। ठीक, एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पे यूज होता है, making automobiles, refrigerator parts and electric wires बनाने में भी किसका यूज होता है बेटा आपका, नियोप्रीन रबर्स का। ठीक है, सेकेंड इसी का एग्जांपल है आपका styrene butadiene rubber, styrene butadiene rubber, और उसे शॉर्ट में क्या बोलते हैं बेटा हम, एस बी आर या ब्यूना एस रबर। ये बहुत सुना होगा आपके ने, ब्यूना एस रबर। अब एस का मतलब क्या है यहाँ पे, एस का मतलब होता है बेटा क्या है यहाँ पर, स्टायरीन वाली चीज है। ठीक है, इसके जो मोनोमर यूनिट्स होती है वो दो होती है, कौन सी, एक तो हमारी हो गई ब्यूटाडाइन और एक होता है आपका स्ट्रिपिन। नहीं, अब ये करते क्या है, ठीक है, स्टायरीन और ब्यूटाडाइन। अब जहां भी ब्यूटाडाइन हुआ वो सेम चीज हो जाएगी, बॉन्ड ब्रेक हुआ एक कमी, बॉन्ड ब्रेक हुआ एक कमी, ठीक है, और ये दोनों आपस में क्या बना लेंगे, डबल बॉन्ड, ठीक। सो ये मोनोमर यूनिट कुछ इस तरह से हो जाएगी, फिर C H two single bond C H double bond C H और single bond C H two. अब इस सी एच टू से कौन जुड़ेगा, यहाँ पे देखो, यहाँ भी क्या है, C H double bond C H two, ठीक है। ये स्ट्रक्चर दिख रहा है हमें, क्या है यहाँ पर भी सी एच डबल बॉन्ड और सी एच टू, और इससे कौन अटैच है हमारा, बेंजीन रिंग, ठीक। अब डबल बॉन्ड है, फिर ब्रेक हुआ तो यहाँ पे भी कमी, यहाँ पे भी कमी, है ना। सो ये दोनों वैलेंसी सेटिस्फाई कैसे होगी, जब ये वाला कार्बन जो है ये इससे अटैच हो जाए और ये हो गया। सो ये हमारा लास्ट वाला पार्ट हो गया और ये इनिशियल वाला पार्ट। ऐसी जब आप बहुत सारी मोनोमर यूनिट ले लोगे तो हमारा ये फॉर्मूला हो गया किसका बेटा, पॉलीमर्स का। कौन से पॉलीमर्स का, ब्यूना एस के लिए, ठीक है। अब इसकी एप्लीकेशंस क्या होती है, uses making of tyre and other mechanical rubber goods, है ना। इन सभी में किसका यूज होता है आपका, ब्यूना एस का, ठीक है। तो ये सेकेंड टाइप्स का रबर था। नेक्स्ट हम देख रहे हैं कौन सा, ब्यूटाइल रबर, ठीक है। अब इसमें ब्यूटाइल रबर में क्या होता है, आइसोब्यूटाइलिन, ये वाला पार्ट आइसोब्यूटाइलिन होता है बेटा कितना, 98% यूज होता है कौन सा, आइसोब्यूटाइलिन। और आइसोप्रीन जो होता है वो अराउंड 2% या बोल सकते हैं अपन टू टू थ्री परसेंट ही सिर्फ यूज होता है इसमें, ठीक। बाकी का मतलब मेन पार्ट जो है वो कौन सा है आपका, आइसोब्यूटाइलिन। क्या हो दिख रहा है हमें यहाँ पे भी देखो, डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, नहीं बॉन्ड ब्रेक करो, बॉन्ड ब्रेक करो, डबल बॉन्ड यहाँ पे आ जाएगा फिर देख, अब इसको भी कमी, इसको भी कमी, ठीक है। फिर क्या होगा, ये बॉन्ड ब्रेक करो तो एक इससे अटैच हो जाएगा, फिर ये लास्ट में हो जाएगा आपका, ठीक है। तो दिख रहा है हमें सी एच टू एक लास्ट हो गया, इससे दो सी एच थ्री वाला हिस्सा ये हो गया हमारा, बाकी ये वाली चीजें आ गई आपकी, ठीक है। सो इस तरह से क्या होगा आपका, इजीली आप बना सकते हो किसको, Polymer वाली चीजों को, यानी पॉलीमराइजेशन के बाद में जो फॉर्मूला है वो आप इजीली ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। किसकी हेल्प से, कंडेंसेशन और एडिशन पॉलीमराइजेशन में जो पार्टिसिपेट ले रहे हैं उसकी हेल्प से, ठीक है। सो ये फॉर्मूला हो जाएगा आपका किसका, आपका पॉलीमराइजेशन के बाद में, यानी कि जब आइसोब्यूटाइलिन और आइसोप्रीन की एंथ यूनिट कंबाइन होके क्या बना लिया आपकी रबर्स, तो ये एन यूनिट हो जाएगी आपकी, ठीक है। सो ब्यूटाइल रबर्स फॉर्म हो गया, ठीक। अब इसका यूज क्या होता है, इसका यूज होता है मेकिंग ऑफ टॉयज, है ना, टॉयज बनाने में यूज होता है। और कहाँ पे यूज होता है बेटा, और इसका यूज होता है टायर्स और ट्यूब्स वगैरह फॉर्मेशंस में। किसका, ब्यूटाइल रबर का, ठीक है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं रबर का ही नाइट्राइल रबर, या इसको हम बोलते हैं ब्यूना एन, ठीक है। वहां पे था buna S, S for styrene, यहाँ पे क्या है बेटा ब्यूना एन, है ना, इससे और लिख देता हूं मैं ब्यूना एन, एन का मतलब यहाँ पे क्या है, नाइट्राइल है, ठीक। यूनिट, यूनिट सेम है, बस वहां पर बेंजीन रिंग थी, यहां पर कौन आ जाएगा हमारा सी एन आ जाएगा, ठीक है। तो एक जहां पर सी एच से वहां पे बेंजीन रिंग अटैच थी, अब यहाँ पर सी एच से क्या हो जाएगा सी एन, सी एन मतलब कौन हो गया हमारा नाइट्राइल, इसलिए इसको क्या नाम देते हैं ब्यूना एन, ठीक है, या जी आर ए बी, ठीक। वहां पर भी ब्यूटाडाइन था किसमें, मोनोमर यूनिट में, ठीक है, मोनोमर यूनिट में कौन था ब्यूटाडाइन, और एक कौन था स्टाइल, यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्राइलो नाइट्राइल वाला पार्ट। क्या होगा बेटा पॉलीमराइजेशन में, समझ में आता है पॉलीमराइजेशन में क्या होगा अब यहाँ पर इजीली यही पाई बॉन्ड ब्रेक, तो एक इसको कमी, ये वाला पाई बॉन्ड इसको कमी, ये दोनों आपस में क्या बना लेंगे डबल बॉन्ड, ठीक है। सेम यहाँ पे भी पाई बॉन्ड ब्रेक हुआ तो इसको भी कमी और इसको भी कमी, ये सी एन को आप यहाँ पे ऐड कर दो, ठीक है, ये सी एन ऐड हो गया यहाँ पर, ये वाला पार्ट बन गया हमारा C H two single bond C H, C H two single bond C H, और इससे कौन अटैच है सी एन। अब आ जाएगा हमारा सी एच टू, है ना, सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, पाई बॉन्ड ब्रेक हुआ तो C H two C H फिर double bond, C H two C H फिर डबल बॉन्ड, और कौन आ गया आपका लास्ट में सी एच टू। ऐसी कितनी यूनिट होगी, इतनी एन यूनिट होगी, तो कौन बन जाएगा आपका ब्यूना एन का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। ब्यूना एन के क्या एप्लीकेशन से क्या यूजेस होते हैं, use for make of fuel tank, जो फ्यूल टैंक होता है बेटा उसको प्रिपेयर करने के लिए किसका यूज होता है आपका ब्यूना एन का यूज होता है, ठीक। सो ये जितने भी थे ये कितने थे आपके रबर ही चल रहे हैं अभी, ठीक है। नेक्स्ट देख रहे हैं हम पॉलीसल्फाइड रबर, कौन सा बेटा पॉलीसल्फाइड रबर, ठीक। अब इथिलीन डाइक्लोराइड जो होते हैं, इथिलीन डाइक्लोराइड इसकी मोनोमर यूनिट है, और sodium tetra, sodium tetra sulphide दो मोनोमर यूनिट्स है, ठीक। अब क्या करेंगे ये आपस में कंबाइन होंगे, कैसे कंबाइन होंगे, फंक्शनल ग्रुप वाली चीजें। देखो दो सोडियम है यहाँ पर और दो क्लोरीन है यहाँ पर, दो सोडियम और दो क्लोरीन, ठीक है। फिर क्या होंगे, दो फंक्शनल ग्रुप वाली, मतलब कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होगा बेटा इसमें, मतलब चीजें बाहर निकलेगी, तो दो NaCl molecules बाहर हो जाएंगे, टू NaCl, तो फिर CH2 CH2, अब इससे डैश है और यहाँ भी डैश है, ठीक है। अब इससे कौन है आपके सल्फर के मॉलिक्यूल, कितने हैं नंबर ऑफ सल्फर मॉलिक्यूल बेटा, चार, तो ये चारों कंबाइन हो जाएंगे एस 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 एस, ठीक। ये डैश ये सल्फर से, मतलब पॉलीमराइजेशन प्रोसेस यहाँ पे कंटिन्यूअस चल सकती है, ठीक है। सो कितने मॉलिक्यूल लिखते हैं हम जनरली, एन। सो ये फॉर्मूला हो गया किसका हमारा थायोकोल्स भी बोलते हैं सर, थायोकोल्स का, ठीक है। एप्लीकेशंस क्या होती है? Used in manufacturing of hoses and tank lining, इसके अलावा engine gasket and rocket fuel में भी इसका यूज्ड होता है, ठीक है। अगर आपने मैकेनिज्म देख ली तो इसके बाद में कुछ इतना इश्यू नहीं होगा बेटा, बस कंडेंसेशन वाले में थोड़ा बोल सकते हैं, तो उसको भी आप इजीली ऑब्जर्व कर सकते हो रिमूवल बाय प्रोडक्ट को बताकर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सिलिकॉन रबर, है ना। सिलिकॉन रबर्स जो है इसका यूजेस क्या होते हैं? सिलिकॉन रबर्स के नाम से यूज होता है बेटा इसका ना, सिलिकॉन है और C S three, C S three और सी एल टू, ठीक है। इसको बोलते हैं अपन क्लोरो सिलिकॉन्स, और इसमें इसको डिजोल्व करते हैं किसमें बेटा? वाटर मॉलिक्यूल्स में, ठीक है। अब देखो वाटर मॉलिक्यूल में से यहाँ पे दो हाइड्रोजन है और यहाँ पर दो क्लोरीन है, ठीक है। सो दो मॉलिक्यूल रिलीज हो जाएँगे आपके किसके? एच सी एल के, ठीक है। अब समझो सी एच थ्री से C L, C S I silicon जुड़ा हुआ है और उससे कौन है? C S three. So silicon से दो सी एच थ्री तो है, अब दो जगह से यहाँ से भी एक क्लोरीन रिमूव हुआ, यहाँ भी, यानी कि दो वैलेंसी हुई ना, तो यहाँ से भी एक सिलिकॉन की रिमूव, यहाँ भी। अब वाटर मॉलिक्यूल में जो हमारा एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, वो ऑक्सीजन कंबाइन हो जाएगा इस ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन भी दो बॉन्ड बनाता है तो एक वैलेंसी अनबैलेंस्ड है इसकी, ठीक है। तो ये ओवरऑल हमारी क्या हो गई, एंथ यूनिट है। यूजेस इसका सिलिकॉन रबर्स के नाम से यूज होता है बेटा, ठीक है। So it's all about rubber, ठीक है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं प्लास्टिक्स एंड रेजिन्स, कौन कौन से ऐसे हैं जो प्लास्टिक्स और रेजिन्स में यूज होते हैं। अब यहाँ पे मैंने पॉलीमराइजेशन वाली चीजें नहीं लिखी क्योंकि आपको इजीली समझ में आ जाएगी ये चीजें, ठीक है। पहला हम देख रहे हैं यहाँ पे कौन सा, पॉलीओलिफिन्स नाम से भी जानते हैं इसको, है ना। पॉलीओलिफिन्स में कौन आ रहा है आपका, एक आ रहा है आपका पॉलीइथिलीन या पॉलीथीन, ठीक है। कौन सा, पॉलीइथिलीन, या इसी को हम क्या नाम देते हैं, पॉलीथीन, ठीक। क्या मोनोमर यूनिट हो जाएगी इसकी, इथीन। अगर पॉलीथीन है तो मोनोमर यूनिट कौन होगी बेटा, इथीन, ठीक है। इथीन को कैसे लिखते हैं भाई, C H two double bond C H two. अब इसमें भी दो पार्ट है, एक पार्ट होता है हमारा लो डेंसिटी पॉलीथीन, कौन सा बेटा, लो डेंसिटी पॉलीथीन, और दूसरा होता है हमारा हाई डेंसिटी पॉलीथीन, जिसे शॉर्ट में बोलते हैं हम लो को एल डी पी ई और हाई वाले को बोलते हैं एच डी पी ई, ठीक है। तो अधिकतर एग्जाम्स में किस नाम से आएगा आपको, इसी से, एल डी पी ई और एच डी पी ई से। मोनोमर यूनिट सेम है, मोनोमर यूनिट क्या है बेटा, सेम ही है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने एक एक्स्ट्रा पार्ट बढ़ा दिया, नेचर ऑफ Polymer, ठीक है। अगर आप पॉलीमर्स का नेचर देख लोगे तो आप इजीली बता पाओगे, ठीक है। देखो यहाँ पर लो था तो ये क्या है, लो डेंसिटी होमो Polymer है।
Low density homo polymer. Homo मतलब क्योंकि भैया मोनोमर यूनिट कितनी है यहाँ पर, एक ही है, और अगर मोनोमर यूनिट एक ही है तो एक ही जैसे पार्ट करें types of monomer unit one, तो होमो में आएगा। यहाँ भी तो सर एक ही है, हाँ तो ये भी किसमें आएगा, ये भी हमारा किसमें आएगा, होमो पॉलीमर्स में, ठीक। बट यहाँ पे लो डेंसिटी है, यहाँ पे क्या होगी, हाई डेंसिटी, ठीक है। ये भी किसमें होगा, चेन ग्रोथ, ये भी चेन ग्रोथ हमने देखा था, अगर डबल बॉन्डेड कार्बन्स वाली चीजें हो, है ना, या फिर कैसी हो आपकी कॉन्जुगेशन वाली चीजें हो, ठीक है, तो वो अल्कीन वाली चीजें वो किसमें करती हैं हमारे चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन, ठीक है। प्रॉपर्टीज से और इजीली होगा, देखो ये कैसे होते हैं, एकदम ट्रांसपेरेंट, मॉडरेट टेंसिल स्ट्रेंथ, है ना। टेंसिल स्ट्रेंथ कैसी है इनकी, मॉडरेट है, किसकी, लो डेंसिटी वाले की। और यहाँ पे मेन है यहाँ पर ग्रेटर टेंसिल स्ट्रेंथ, है ना, टेंसिल स्ट्रेंथ ज्यादा किसकी है, हाई डेंसिटी वाले की, ठीक है। और लो डेंसिटी वाले में टेंसिल स्ट्रेंथ क्या होती है, बहुत ही कम होती है, ठीक है। एप्लीकेशन पैकिंग मटेरियल जैसे कैरी बैग हो गया, इंसुलेशन फॉर इलेक्ट्रिक वायर्स हो गए या केबल्स में, है ना, तो नॉर्मली यूज होता है क्योंकि लो डेंसिटी वाले इनकी टेंसिल स्ट्रेंथ ज़्यादा नहीं होती है ना, ये ध्यान रखना। यहाँ पे देखो बकेट्स, ट्यूब्स वगैरह, हाउस वेयर वगैरह, पाइप्स, बॉटल्स एंड टॉयज, जहाँ पे थोड़ी सी हमें हाई टेंसिल स्ट्रेंथ की रिक्वायरमेंट है, वहां पर हम किसका यूज करेंगे बेटा, एच डी पी ई की, ठीक है, जिसके कारण क्या हो, थोड़ा ज्यादा स्टेबिलिटी हो, है ना, टेंसिल स्ट्रेंथ उसमें क्या हो, थोड़ी सी ज्यादा हो, ठीक है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं इसमें पॉलीप्रोपाइलीन, और इसे हम बोलते हैं पॉलीप्रोपीन, शॉर्ट फॉर्म क्या हो जाएगा, पीपी, पॉलीप्रोपीन, ठीक है, या पॉलीप्रोपाइलीन, ठीक है। अब नाम से ही समझ में आना चाहिए, पॉली तो हमें ठीक है समझ में आता है कि जब पॉलीमराइजेशन होता है बहुत सारी यूनिट जुड़ जाती है तो पॉली आ जाता है, लेकिन ये तो हमें पता है ना प्रोपाइलीन या प्रोपीन, है ना, तीन कार्बन डबल बॉन्डेड होगा एक, ठीक है। क्या हो सकता है इसमें, इस तरह से लिख सकता हूं इसको, C H double bond C H two, और इससे कौन जुड़ा है बेटा, सी एच थ्री, वही डबल बॉन्डेड वाली चीज है। क्या करेगी भाई, पॉलीमराइजेशन होगा तो क्या करेंगे ये, ये करेंगे addition, polymerisation, pi bond break हुआ, एक इसको कमी, एक इसको कमी, तो इस तरह से यूनिट हमारी कितनी हो जाएगी, एंथ वाली, नहीं समझ में आ जाता होगा अब तो ये, है ना। अब मैं यूज नहीं करूंगा बार बार इतनी चीजें सेम, ठीक। कौन सी तरह का है ये, होमोपॉलीमर, क्योंकि मोनोमर यूनिट कितनी है, सिर्फ एक ही है, तो होमोपॉलीमराइजेशन करेंगे ये।
लीनियर होगा और chain growth step by step, क्योंकि कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड कौन सा है बेटा, डबल बॉन्डेड से, ठीक है। प्रॉपर्टीज ये थोड़े से हार्डर एंड स्ट्रॉन्गर होते हैं as compare to the polythene. Polythene के कंपैरिजन में ये कैसे होंगे, थोड़े से हार्ड और स्ट्रॉन्ग होंगे, ठीक। तो इनका यूजेज भी थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा फिर, ठीक है। Packing of textile and foods, liner for bags, heat sprinkle wrap and carpet fibres, इसके अलावा रोप्स, है ना, automobiles, moulding, stronger pipes and bottles वगैरह में, ठीक। जहाँ पे थोड़े से हाई टेंसिल स्ट्रेंथ की आपको क्या है, थोड़ा सा रिक्वायरमेंट है, या जहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग केस वाली चीज़ है, ठीक, वहाँ पे हम किसका यूज करते हैं, पी पी का यूज करते हैं, ठीक है बेटा। आगे बढ़े, नेक्स्ट हम देख रहे हैं पॉलीस्ट्रीन, है ना, या जिसे हम क्या बोलते हैं स्टायरोन, या जिसे हम बोलते हैं स्टायरोफॉर्म्स, है ना। अब ये चीज़ें याद रखना है अच्छे से, ना, उनके जो कॉमन नेम्स हैं वो भी याद रखना है, कितने तरह से आप इसे बुला सकते हो, ठीक है। फॉर्मूला होता है C six H five C H double bond C H two, ठीक है। ये वही वाली चीज़ें हो गई, कौन सी याद करो, विनाइल वाली, और इनसे हमने जोड़ा था वहां पर रिएक्शन में क्या जोड़ा था, डब्ल्यू एक फंक्शनल ग्रुप देखा था ना, वही। अब यहाँ पे डब्ल्यू की जगह सी सिक्स एच फाइव आ गया, या डब्ल्यू की जगह पे क्या आ गया है, सी एल आ गया, ठीक है। सो ये वही टाइप की मोनोमर यूनिट है। आपने प्रीवियस लेक्चर अच्छे से समझ लिया तो इसमें कोई ज़्यादा आपको इश्यू नहीं आने वाला है, ठीक। इश्यू सिर्फ ये है कि जो Polymer है उसका नाम और उनसे जुड़ी हुई मोनोमर यूनिट के नाम याद रखें, ठीक। मोस्टली वो भी कंपेयर हो ही जाते हैं, ठीक है, लेकिन उनके जो कॉमन नेम या जो और नेम जो हैं जितने भी, उसमें थोड़ी सी इश्यू हो सकता है हमें, ठीक है। फिर वही डबल बॉन्डेड है तो किस तरह के होंगे, होमी Polymer है, लीनियर और चेन ग्रोथ ही शो करेंगे ये प्रॉपर्टी, है। प्रॉपर्टीज थोड़ी सी याद रखना है हमें, कैसे होते हैं बेटा ये, ट्रांसपेरेंट होते हैं, है ना। जैसे और इसका यूज कहाँ पे होता है, प्लास्टिक टॉयस हो गया, है ना, होल्डवेयर्स हो गया, रेडियो टेलीविजन की बॉडीज फॉर्मेशन में, ठीक है। इसके अलावा रेफ्रिजरेटर्स के लाइनिंग वगैरह में भी किसका यूज होता है हमारा, स्टाइलो, स्टायरोफॉर्म्स का, सॉरी, ठीक है। इसके अलावा इस नाम से तो आप वेरी बहुत ज़्यादा परिचित होंगे, पॉलीहेलो ओलिफिन्स, या जिसे हम बोलते हैं poly vinyl chloride, poly vinyl chloride, PVC short form है बेटा इसका, ठीक है। क्या जुड़ गया, पॉली को हटाओ, पॉली हम किस लिए यूज कर रहे हैं, जब पॉलीमराइजेशन की प्रोसेस हो गई, ठीक है। अब विनाइल ग्रुप में कौन आ गया हमारा, सी क्लोरीन, ठीक है। तो ये इसकी क्या हो गई, मोनोमर यूनिट विनाइल क्लोराइड।
अब पॉलीमराइजेशन वाला बनाना हो तो क्या हो जाएगा हमारे पास, देखिए C H two double bond C H two है, ठीक है, सी एच टू, अब बॉन्ड ब्रेक किया तो सिंगल, फिर कौन आ गया हमारा सी एच, एक वैलेंसी इसकी भी इसकी भी, ठीक, और इस सी एच से कौन अटैच है आपके सी एल। सो ऐसे अगर आप एन यूनिट ले लो तो ये हमारा Polymer का फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है, बहुत ही ईजी है। डबल बॉन्डेड है तो अगेन होमोपॉलीमर और चेन ग्रोथ वाली चीजें, ठीक है। ये होता है बेटा कौन सा हमारा थर्मोप्लास्टिक्स तरह का, ठीक है। थर्मोप्लास्टिक क्या होते हैं, थर्मोसेटिंग क्या होते हैं, ये भी हम डिटेल में पढ़ चुके हैं, ठीक है। Uses, application, plasticide with high boiling ester, है ना, PVC used in raincoat formation, है, हैंड बैग्स वगैरह, shower curtains, fabrics, shoe soles, vinyl floorings, okay, या गुड इलेक्ट्रिक इंसुलेटर में इनका यूज होता है। किन का यूज होता है? पीवीसी का, ठीक है। पॉलीथीन का बहुत ही ज्यादा यूज होता है ना, विनाइल क्लोराइड वाले, ठीक है। नेक्स्ट देख रहे हैं बेटा हम डी पॉली टेट्राफ्लोरोइथिलीन, पॉली टेट्राफ्लोरोइथिलीन, पॉली टेट्राफ्लोरोइथिलीन, शॉर्ट फॉर्म क्या हो जाएगा इसका? पी टी एफ ई, नाम से ही क्लियर है। बस दो हाइड्रोजन की जगह पे क्या आ गए, दो, दो कौन आ गए बेटा, फ्लोरीन मॉलिक्यूल्स, है ना, फ्लोरीन, ठीक है। क्या हो जाएगा, अब इसकी रिएक्शन बताने की जरूरत नहीं मुझे लगता है, ठीक है। जैसा हमने इथीन में पढ़ा था वही, बस वहां पर एच टू थे, यहाँ पे एफ टू है, ठीक है। किस तरह का होगा, होमो होगा, क्योंकि मोनोमर यूनिट कैसी है इसमें, एक ही जैसी है, ठीक है। इनके जो मेल्टिंग पॉइंट्स होते हैं वो मेल्टिंग पॉइंट्स कैसे होते हैं, थोड़े से हाई होते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टीज इनमें फ्लेक्सिबल होते हैं, and inert to solvent, boiling acids, even aqua regia, है ना। एक्वारेगिया में पता है क्या होता है, नाइट्रिक एसिड और एचसीएल के मिक्सचर, ठीक है। स्टेबल अप टू 598 केल्विन, कहाँ तक स्टेबल होता है बेटा, 598 केल्विन तक, ठीक है। यूजेस क्या होते हैं, for non stick utensil coating, है ना। टेट्राफ्लोराइड का मेन यूज होता है किसमें, नॉन स्टिक यूटेंसिल कोटिंग, है ना। आजकल देखते हैं हम जो भी किचन में जो यूज होते हैं, है ना, नॉन स्टिक तवा आ रहा है, पेन आ रहा है, नॉन स्टिक आ रहा है, ठीक है, जिसमें ऑयल की रिक्वायरमेंट क्या होती है, बहुत ही कम, फूड मटेरियल उससे स्टिक चिपकता नहीं है, तो वो जो नॉन स्टिक यूटेंसिल यूज हो रहा है उसके ऊपर आउटर लेयर में जो कोटिंग होती है उस किसकी होती है बेटा, किसकी कोटिंग होती है, अरे सर उसकी तो टेफ्लॉन की कोटिंग होती है। हाँ, तो इसी का नाम दूसरा क्या है बेटा, टेफ्लॉन, ठीक है।
Making gaskets, pump, packing, valve, seals and non lubricant bearing, बराबर। नॉन ल्यूब्रिकेंट क्यों? वही वाली चीज है, क्योंकि ये चिपकता नहीं है किसी से, स्टिक्स नहीं हो पा रही है, सो उसके कारण क्या होता है, इसको नॉन ल्यूब्रिकेंट बेयरिंग फॉर्मेशन में भी इसका यूटिलाइज हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं poly mono chloro trifluoroethylene, poly monochloro trifluoroethylene, है ना। तो इसका शॉर्ट फॉर्म हो जाएगा पी सी टी एफ ई। जो नाम है उसी का हम शॉर्ट फॉर्म बना रहे हैं, क्योंकि एग्जाम में हो सकता है बेटा बहुत बार किससे आ जाए, नहीं के शॉर्ट फॉर्म से, पी टी एफ ई आ गया, है ना, या टेफ्लॉन। टेफ्लॉन तो कॉमन है, अधिकतर जानते हैं इसलिए नहीं पूछते हैं इसमें, है ना, लेकिन पी टी एफ ई, है ना, ध्यान रखना है, ठीक। अब इसका यूज वही मोनोमर यूनिट हमारी पॉली क्या, सॉरी मोनो क्या है यहाँ पे, क्लोरो है, है ना, फ्लोरो कितने हैं, तीन, ट्राई फ्लोरो, और दो कार्बन हो गए इथीन, डबल बॉन्ड है, ठीक है। किस तरह का होगा, होमो ही होगा। क्यों होगा होमो, क्योंकि मोनोमर यूनिट कितनी है बेटा यहाँ पर, एक ही है, है ना, एक मोनोमर यूनिट तो होमो, ठीक है। Less resist to heat and chemicals due to the presence of chlorine atom, है ना, इस क्लोरीन एटम की प्रेजेंस के कारण क्या होता है, थोड़ा सा लेस रेजिस्ट होता है, किसके लिए, फॉर हीट एंड केमिकल्स, है ना। सो सिमिलर टू यूज होते हैं इसके किसमें, अकॉर्डिंग टू टेफ्लॉन। जो टेफ्लॉन का यूज है वही का वही इसका भी यूज है, क्योंकि सेम प्रॉपर्टी शो करते हैं, सिर्फ एक क्लोरीन वाली चीज के कारण क्या होता है, क्लोरीन एटम्स के कारण ये वाली चीजें थोड़ी सी हो जाती है, लेस रेजिस्ट हो जाती है, बाकी फ्लोरीन इसमें सेम है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन, है ना, और इसमें भी पहला आ रहा है आपका फिनोल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन, या जिसे हम बोलते हैं बेकेलाइट्स, है ना। बेकेलाइट्स तो पढ़े हमने, बेकेलाइट्स, है। इसकी मोनोमर यूनिट होती है कौन बेटा, फिनोल एंड फॉर्मेल्डिहाइड। ये Polymer है, ये Polymer है, मोनोमर की बात कर रहा हूं मैं, फिनॉल एंड फॉर्मेल्डिहाइड कैसे फॉर्म होते होंगे, देखो फॉर्म फिनॉल ओ एच, ठीक है, formaldehyde H C H O, H C H O को क्या लिख सकते हैं बेटा हम, सी एच टू ओ, है ना, सी एच टू ओ। अब देखो यहां से बॉन्ड ब्रेक हुआ, है ना। तो यहाँ पे भी क्या होगा, बेंजीन में हर कार्बन के पास क्या होता है, एक एच होता है, एक एच और एक ओ। अब ये यहाँ पे भी तो किसी से कंबाइन होगा, तो बचा कौन पार्ट हमारा यहाँ पर, सी एच टू। तो यहाँ से कंसिडर करो, अगर हम इस वाले पार्ट की बात करना चाह रहे हैं, इस वाले हिस्से की, ठीक। सो यहाँ पे तो ये हो गया हमारा फिनोल, यहाँ से एक एच रिमूव हुआ, ये वाला जो एच रिमूव हो रहा है ये एच और ओ, तो एच ओ, अब ये दूसरे फिनोल से भी कंबाइन हो रहा है तो यहाँ से भी एक एच होगा, तो एच एच ओ क्या बना लेंगे बेटा, H two O, water molecule. तो किस तरह का हो गया ये, किस तरह का हो गया, स्टेप ग्रोथ हो गया ना, जिसमें फंक्शनल ग्रुप भी आ गए हमारे दो, और जिसमें स्मॉल मॉलिक्यूल्स भी क्या हो रहा है, एलिमिनेट हो रहा है, ठीक है। तो स्टेप ग्रोथ पॉलीमर्स का एग्जाम्पल हो गया। Next, number of monomer unit, C H two और ओ एस दो हो गए, ठीक है, तो को पॉलीमर्स हो गया ये, ठीक है। कुछ तरह की स्टेप्स ऑफ ग्रोथ में होगा ये, को पॉलीमर और स्टेप ग्रोथ में, ठीक है। प्रॉपर्टीज इसकी थर्मोसेटिंग है, है ना, Polymer हार्ड एंड ब्रिटल। अब हार्ड क्या होते हैं, ब्रिटल क्या होते हैं, ये भी हम अच्छे से जानते हैं, ठीक। कहाँ पे यूज कर सकते हैं इसका, with low degree polymerization as a binding glue for wood, varnish, ठीक है, इन सभी चीजों में। सेकेंड आप यूज कर सकते हो with high degree polymerization for combs, combs, हाँ, फॉर माइका टेबल टॉप्स, है ना, फाउंडेशन पेन, है ना, इलेक्ट्रिकल गुड्स, है ना, जैसे स्विचेस एंड प्लग्स वगैरह जो होते हैं वो मेनली किसके यूज होते हैं बेटा, आपके बेकेलाइट्स के ही फॉर्म में, है ना। उसको आप एक बार ब्रेक कर दो तो वापस नहीं हो पाते, इसीलिए वो किस तरह के हैं, थर्मो सेटिंग तरह के, ठीक है। So it's about the Bakelites, यानी कि फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन, ठीक। नेक्स्ट देख रहे हैं बेटा मेलेमाइन या फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन से, ठीक। अब इसमें एक पार्ट हो गया आपका मेलेमाइन और एक हो गया आपका फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है। नेचर कैसा हो जाएगा, सेम वापस फॉर्मेल्डिहाइड और एक मेलेमाइन, यानी कि दो चीजें, तो कोपॉलीमर और स्टेप ग्रोथ हो जाएगा, ठीक है। थर्मोसेटिंग पॉलीमर से हार्ड होता है बट नॉट सो ब्रेकेबल, है ना, इजीली ये नॉट ब्रेकेबल है, ठीक। नॉन ब्रेकेबल क्रॉकरीज जो होती है, है ना, किचन में जो यूज होती है आपके सामान, प्लेट्स वगैरह, क्रॉकरीज, उसमें इसका यूज होता है क्योंकि ये इजीली ब्रेक नहीं होते पाते, ठीक है, नॉन ब्रेकेबल क्रॉकरी के फॉर्मेशन में। नेक्स्ट हम देख रहे हैं हम बेटा पॉली एक्राइलेट, जिसमें हम बोल रहे हैं पॉली मेथेक्रायोलेट, ठीक है, ल्यूसेंट एक्राइलाइट्स, ये सभी इनके क्या है, नेम्स है, है ना। शॉर्ट में इन्हें क्या बोलते हैं बेटा हम, पी एम एम ए, ठीक है, पॉली <coughs> मिथाइल एक्राइलोलेट, है ना, एक्राइलेट सॉरी, ठीक, सो ए आ रहा है यहाँ पे, ठीक। ये इसके क्या हो गए आपके मोनोमर यूनिट, फंक्शनल ग्रुप दो है, दो नहीं है तो डबल बॉन्ड तो है, ठीक है, ये सी एच ओ, ठीक है, और किस तरह से हो जाएगा फिर ये कोपोलीमर्स हो जाएगा, ठीक है। प्रॉपर्टीज इनमें क्या होती है, बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, कैसे होते हैं बेटा ये हार्ड होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं, excellent light transmission, excellent light transmission, तो उसके कारण इनमें ऑप्टिकली क्लियरिटीज आ गई, और ऑप्टिकल क्लियरिटी नॉर्मल ग्लास के कंपैरिजन में क्या होती है, बहुत अच्छी होती है, ठीक है। So optical clarity better than glass, take off colours, okay. Uses, अब ग्लास आ गया तो समझ जाओ ट्रांसपेरेंसी, लाइट एक ट्रांसमिशन वाली चीजें हैं, तो कहाँ पे यूज होगी, lenses light, okay, covers light, shaded, ठीक है, साइन बोर्ड्स वगैरह, ट्रांसपेरेंट डोम्स वगैरह फॉर्मेशन, स्काईलाइट, एयरक्राफ्ट विंडो में इसका यूज होता है बेटा, है ना, डेंचर एंड प्लास्टिक ज्वेलरीज में भी किसका यूज होता है आपका, पॉलीमिथाइल एक्राइलेट्स का, ठीक है। सो ये आपके एक्राइलेट्स यहाँ पर एंड होता है, ठीक है, ठीक है। सो ये किसके बारे में देखा हमने बेटा, पी एम एम ए, ठीक है। अब इसके बाद में नेक्स्ट वाला देखते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉलीथी पॉलीइथाइल एक्राइलेट्स, पॉलीइथाइल एक्राइलेट्स, है, ये इसकी मोनोमर यूनिट हो गई, है ना, C H two double bond C H single bond C double O C two H five, ठीक है। कोपोलीमर्स है, है ना, tough rubber like products form होते हैं, इनकी प्रॉपर्टीज रबर लाइक होती है, ठीक है। सो उसी के अकॉर्डिंग इनका क्या हो जाएगा बेटा, यूजेस भी हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देख रहे हैं हम फाइबर्स, है ना, फाइबर्स से रिलेटेड कौन कौन से हमारे पॉलीमर्स है, इनकी क्या प्रॉपर्टीज होती है और इनके क्या यूजेस होते हैं, ठीक है। फाइबर्स में हमारा पहला आ रहा है पॉलिस्टर, है ना, जिसे हम बोलते हैं टेरिलीन्स या डेक्रोन या माइलर, ठीक है। ये नाम याद रखना है बेटा, टेरिलीन, डेक्रोन, है ना, अधिकतर इसी से आते हैं आपके डेक्रोन या फिर टेरिलीन्स। अब टेरिलीन्स के पहले क्लोथ भी वगैरह आते हैं, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म होता है इसका पीईटी, है ना, पीईटी पॉलीइथिलीन टेरेथेलेट, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म पी ई और टी, ठीक। स्टार्टिंग मटेरियल, स्टार्टिंग मटेरियल मतलब बेटा मोनोमर यूनिट, है ना, इसमें मोनोमर यूनिट दो होती है, एक तो इथिलीन ग्लाइकोल या जिसे हम बोलते हैं इथेन वन टू डाई ऑल, है ना, इथेन वन टू डाई ऑल मतलब कैसा हो गया आपका C H two C H two और ओ एच ओ एच, इस तरह से, ठीक है। सेकेंड यूनिट होती है इसमें टेरेफेलिक एसिड, ठीक है ना। टेरेफिलिक एसिड दिख रहा है हमें क्लियरली, बेंजीन रिंग है, C double O H, C double O H. Position देखो, पोजीशन कहाँ पर है, आमने सामने, मतलब पेरा पोजीशन पे क्या है, प्रेजेंट है। वो आमने सामने इसलिए बोल रहा हूँ बेटा क्योंकि यहाँ वाली चीजें देखो, इसमें किस पोजीशन पे है, ऑर्थो वाली पास में है, बाकी सेम चीजें हैं दोनों में। मोनोमर यूनिट जो इसमें यूज हो रही है वो ये सेम है, है ना, बस यहाँ पे टेरेफ्थैलिक एसिड है और यहाँ पे आपका थैलिक एसिड है, है ना, यानी कि सी डबल ओ एच की पोजीशन यहाँ पे आमने सामने और यहाँ पे पास पास में है, बस, ठीक है, ये डिफरेंस है, इसलिए मैंने यहीं पे बता दिया आपको, ठीक है। सो पेरा पोजीशन पर क्या है आपके C double O H, C double O H में दो फंक्शनल ग्रुप यहाँ भी है, दो फंक्शनल ग्रुप यहाँ भी है, मतलब स्टेप ग्रोथ होगी, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होगा, ठीक है। सो को Polymer तो हो ही गए क्योंकि नंबर ऑफ पॉलीमर्स क्या है, more than two, sorry more than one. So homo तो हो नहीं सकते क्योंकि होमो का मतलब आइडेंटिकल, एक जैसी चीजें, ठीक है। सो को Polymer होगा, स्टेप ग्रोथ होगी, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होगा, सेम यहाँ पे भी होगा बेटा, ठीक है। प्रॉपर्टीज क्या हो जाएगी, फाइबर क्रीज रेजिस्टेंस, है ना, low moisture adsorption, not damage by pets like mouth etcetera, ठीक है। एप्लीकेशन इसका यूज होता है for wash and wear fabrics, tyre cord, seat belt वगैरह फॉर्मेशन में एंड सेल्स फॉर्मेशन में क्या होता है, इनका यूजेस होता है, ठीक। सेकेंड टाइप भी देख लेते हैं हम, गिप्टल या जिसको बोलते हैं अपन अल्काइड रेजिन, है ना। तो अभी बात की थी हमने बेटा, इनमें जो मोनोमर यूनिट होती है वो सेम होती है अकॉर्डिंग टू पीईटी पेट, है ना। बस यहाँ पे C double O H group जो है वो किस पोजीशन पर है बेटा, ऑर्थो पोजीशन पर है, ये याद रखना है हमें, किस पोजीशन पर है, ऑर्थो पोजीशन पे, ठीक। कॉम्बाइनेशन हो जाए फिर दो फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे भी है डाइमर, यहाँ भी दो फंक्शनल ग्रुप है ना, यानी कि कौन सा हो गया हमारा कंडेंसेशन पॉलीमर्स हो गया, ठीक है। अब कंडेंसेशन है तो लीनियर स्टेप ग्रोथ Polymer से होगा, ठीक है। और नंबर ऑफ मोनोमर यूनिट्स कितनी है, दो, तो किस तरह का पॉलीमर्स फॉर्म होगा बेटा यहाँ पर, को पॉलीमर्स होगा ये, ठीक है। Thermoplastic dissolve in suitable solvent and solution on evaporation leaves a taut but not flexible film. ये सारी क्या इसकी प्रॉपर्टीज होती है। नेम एप्लीकेशन जो इसका पेंट्स एंड लिक्विड्स में, ठीक। So is about the polyester, है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं इसी में पॉलीअमाइड्स या जिसको हम बोलते हैं नाइलॉन सिक्स सिक्स और नाइलॉन सिक्स टेन। अरे ये क्या, दोनों का एक साथ स्टडी करते हैं, हालांकि एक पार्ट और रहेगा हमारा नाइलॉन सिक्स है ना, लेकिन ये दो समझ लोगे तो वो और भी इजीली क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसे शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, पीईटी, पॉलीइथिलीन टेराथैलेट, है ना। अब इसमें देखो मोनोमर यूनिट जो है, एक ही तो है हमारा एडिपिक एसिड और एक होता है आपका हेक्सामिथाइलिन डायअमीन, है ना। हालांकि इसकी प्रॉपर्टीज प्रिपरेशन हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं एग्जांपल ऑफ कंडेंसेशन पॉलीमर्स में, है ना। कंडेंसेशन पॉलीमर्स का जो हमने एग्जांपल लिया था वो किस में आ रहा था, हमारे इसी में, है ना। अब एडिपिक एसिड या हेक्सामिथिलीन डायमीन्स किस तरह से कंबाइन होते हैं हमने देख चुके थे वैसे ना, एच ओ एच वाली चीजें वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होते हैं और ये क्या बनाएंगे, एक Polymer का फॉर्मेशन करेंगे, ठीक। भाई दा बात ध्यान देने वाली जो है वो ये है बेटा यहाँ पर कि जो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं सिक्स को और सिक्स को, तो ये दोनों जो हैं ये रिप्रेजेंट करते हैं किसको बेटा, नंबर ऑफ कार्बन्स। क्या देख रहे हैं हम, कार्बन्स की संख्या, नंबर ऑफ कार्बन रिप्रेजेंट करता है यहाँ पर नाइलॉन सिक्स सिक्स में। तो नाइलॉन सिक्स और टेन में भी क्या होगा भाई, नाइलॉन सिक्स और टेन में भी क्या रिप्रेजेंट करेंगे ये, number of carbon which present in a monomer units. देखो मोनोमर यूनिट में ये जो एडिपिक एसिड है, देखो नंबर ऑफ कार्बन कितने हो गए, चार और एक और एक ये एसिड वाली चीजें, तो कितने हो गए, चार और दो छः, सो एक यूनिट हो गई हमारी सिक्स कार्बन वाली। सेकेंड में भी दिख रहा है सी एच टू कितने हैं बेटा, सिक्स है, तो सेकेंड भी कितने हैं आपके, सिक्स कार्बन से, ठीक है। इसीलिए इसे बोलते हैं हम नाइलॉन सिक्स सिक्स। ये जो सिक्स सिक्स है ये रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, number of carbon which present in a monomer units. Okay, thermoplastic है, हाई टेंसिल स्ट्रेंथ है, है ना, एब्रेशन रेजिस्टेंस है, ठीक। इसके अलावा इसका यूजेस एप्लीकेशंस की बात करें तो टेक्सटाइल, फैब्रिक्स, है ना, ब्रिस्टल्स फॉर ब्रशेस वगैरह में इसका यूजेस होता है। किसका, नाइलॉन सिक्स सिक्स का, ठीक। अब नाइलॉन सिक्स टेन, तो सिक्स वाली तो चीजें सेम है आपकी, कौन सी, हेक्सामिथिलीन डाई अमीन। यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन कितने बेटा, सिक्स है, ठीक है। लेकिन जो टेन वाली है वो कौन सी हो गई आपकी, सेबेसिक एसिड। भाई सेम है ये मान लो, बस यहाँ पे एन एच टू था, यहाँ पे अब क्या आ गया, सी डबल ओ एच आ गया, ठीक है। यहाँ पे सिक्स यूनिट थी, यहाँ पे कितनी हो गई है, एट यूनिट हो गई। नंबर ऑफ कार्बन कितने हो गए बेटा यहाँ पर, एट कार्बन्स हो गए, ठीक। सो इसलिए एट और दो हमारे कौन से हो गए, सी डबल ओ एच वाले कार्बन। तो नंबर ऑफ कार्बन कितने हो गए, एक मोनोमर यूनिट में सिक्स टेन है और एक मोनोमर यूनिट में कितनी है, सिक्स। इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं, नाइलॉन सिक्स टेन। ओके, वही दो फंक्शनल ग्रुप, यहाँ से ओ OH जाएगा, यहाँ से एच आएगा, है ना, यहाँ से भी एच जाएगा, यहाँ से क्या होगा बेटा ओ OH, यानी कि किस तरह का पॉलीमराइजेशन हो गया, कोपॉलीमर, क्योंकि नंबर ऑफ मोनोमर यूनिट्स कितनी है, दो, ठीक है। और कौन सी हो जाएगी, कंडेंसेशन और स्टेप ग्रोथ, ठीक है, स्टेप ग्रोथ भी बोल सकते हैं या फिर हम कंडेंसेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है। इट्स एग्जाम्पल ऑफ थर्मोप्लास्टिक, है ना, प्रॉपर्टीज कैसी है इसकी, थर्मोप्लास्टिक है, हाई टेंसिल स्ट्रेंथ है, है ना, टेंसिल स्ट्रेंथ भी कैसी है इसकी, हाई है, दोनों मतलब सेम ही है, नाइलॉन नाइलॉन ही चल रहा है, ठीक है। Uses textile fabrics, carpet, bristle, है ना, ब्रशेस वगैरह में ये तो सेम है, ठीक है। और क्या हो सकता है, substitution of metal in a bearing, है ना, या गियर इलास्टिक होल्सिंग में भी क्या होता है, इसका यूजेस होता है नाइलॉन सिक्स टेन का, ठीक। एक और बच गया, एक वो भी डिस्कस कर लेते हैं हम, कौन सा होता है हमारा नाइलॉन सिक्स या परलोन। अब नाइलॉन सिक्स ही बोल रहे हैं हम, मतलब नंबर ऑफ मोनोमर यूनिट्स या कार्बन्स की संख्या कितनी होती है इसमें, सिक्स होती है। कार्बन्स की संख्या कितनी होती है, सिक्स, ठीक है। सो अमीनो कैप्रोइक एसिड और कैप्रोलैक्टम भी जिसे बोलते हैं हम, ठीक है। अब ये मत बोलना कि सर इसमें दो दिख रहे, दो नहीं, यहाँ पे और लिखा है, यानी कि मोनोमर यूनिट एक ही है जिसमें दो फंक्शनल ग्रुप है। अब बताओ किस तरह का होगा फिर, अगर ये, ये हो जाएगा बेटा होमो पॉलीमर, है ना, इसी को इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं ऐसा, ठीक है। तो या तो आप अमीनो कैप्रोइक एसिड याद रख लो या कैप्रोलेक्टम, कैप्रोलेक्टम को भी आप इसी तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हो ना। N H two, C H two के होल फाइव पाँच है और सी डबल ओ एच, ठीक है। एक ही मोनोमर यूनिट है तो क्या हो जाएगा हमारा होमोपॉलीमर, ठीक है, लीनियर, एक ही सिंपल लाइन में। थर्मोप्लास्टिक है, हाई टेंसिल स्ट्रेंथ है बेटा, है ना, और अब्रेशन रेजिस्टेंस होता है, ठीक। Mountaineering ropes, ropes, okay, tyre cords, fabric वगैरह जो फॉर्मेशन है वो किसके लिए होता है, किससे होता है आपका नाइलॉन सिक्स सिक्स, ठीक। नेक्स्ट हम देख रहे हैं पॉली एक्राइलो नाइट्राइल या ऑर्लोन या एक्रिलोन्स जिसे हम बोलते हैं पी ए एन। हाँ, ये नाम सुना होगा आपने कहाँ पर, पॉल्यूशन वाली चीजों में भी, ठीक है। C H two double bond C H और सी एन कैसा होगा, कोपोलीमर्स, है ना, हार्ड होता है तो and high melting material. Sorry, ऑर्लोन, है ना, acrylon used for making cloth, carpet, blanket, है ना, इन सभी का फॉर्मेशन में इसका यूज होता है। And preparation of other polymers में भी इसका यूज होता है, ठीक है। सो ये हमारे चल रहे हैं कौन से बेटा, फाइबर्स वाली चीजें, ठीक है। So these all about the polymers और उनसे रिगार्डिंग मोनोमर्स और उनकी प्रॉपर्टीज एंड एप्लीकेशन या यूजेस, ठीक है।